विल्कमें बएक डिस टूदेश्वीट्व अड़ीय आंगे पढ़ें कुछ चीज़े होती जो में हर वीडियो में बोलता हूं पहले चीज़ आपके पास यह हाड कॉपी होना चाहिए मतलब आपके पास से पन्ने में लिखा होना चाहिए वोमेस टू गांदी और नहीं अगर आपके पास यह तो यह मेरा वाट्सर नंबर है तो मुझे मैसेज करिए मैं आपको पीडिया फाइल में दे दूंगा फिर आप इसको प्रिंट और निकलवा लिए यह पहली चीज़ एरफोन लगा लिए मुबाइल साइड में सामें लग दीजे इसको उठा लिए और पैंसर बढना है क्यों पड़ना है तоме जिए निया रवन है तो यह यह इसली अधे भी है और यह से काफी ज्यादा कनेक्टेड भी है तीस जनवरी नैंटी फोटी एट की दुरगटना ही है मैं क्या बोलने इसको और मौनफुल इवेंट है यह हमारे बापो हमारे गांदी जी को असाइसिनेट कर देगा तो उसी वक्त उनकी हत्या की गई थी पांच बच के सत्रा मिनट में उस दिन जो है शु पहले वह गांधी ब रillary हाँस में जब यब परेयर करते थी पहतारे वहां नीचे उतीर रहे थे तब नाथुराम गोड किसने नाथुराम गोड से जिसमें हात्या की थी वह असासिन था ठीक है तो नाथुराम गोड ने बेरेटा कौन सी बेरेटा बंदू बंदू का नाम बता रहा हूं है फोटो दिख रही हो आपको बेरेटा जिसका जो है मॉडल 1934 में बनाए गए थी इतालियन पिष्टा ने सेमी आर्टोमेटेड है इसमें 9mm की गोरी लगती जिसको मारा गया था तीन बार तीन बार गांदीजे के अब्डॉमिनल सेक्शन में नाथुनाम गोर्चे ने सूट किया था ठीक है और यह जो है जो बंदू के यह पर इटैलियन बंदू तो मैं बता दिया आपको तो वहां से बिटिस ऑफिशर को वहां से मिली थी उसने एक एज़ा जो है इसको यह प्राफी से प्राफी समस्ते और यह पीस लिया था इटालियन ऑफिसर से और फिस तरह से चल्ड अतुनाम गोर्चे को आती है किसीर मिलती है कि कोई इंफोर्मिशन नहीं है यह ताप सीक्रेट है कई मिला नहीं और ग्यूंकि हर एक मोडल नंबर भी होता है ठीक है तो तो जिस दिन उनकी हात्या की गई यह बहुत ही बड़ा इवेंट था यह हो तो गया अब इसको बताया कैसे जाए क्योंकि उस समय माहत्मा गांदी ऐजा बापु बहुत बड़े लीडर थे मतलब उनको कुछ हो जाना पूरे जो इतनी मुश्किल से इंडिया बनाया के तो उसको बनाया रखने के लिए यह किस तरीके से बताया जाए न्यूज में कैसे बताया जाए ठीक हालां कि 31 जनवरी को रही नेक्स डे लेकिन उस समय साम को अगले पिछले दिन फ्राइडे की रात को साम को कि टरीके से न्यूज इस पढ़ेंगे तो हम यह समझ पाहेंगे कि बंडित जावाल नहरु जी जो है ये जान बुच कि इन्दिया में को बहुत ही सोच समझ कि इंट को समय घटना हुई थी आगर किसी आगर यह ना बोलते इस तरीके से तो क्या क्या हो सकता था बहुत बड़ा दंगा फसाद हो सकता था पुरे इंडिया में चलिए मैंने आपको इन्फरमेशन दे दी हाला कि जो है तीन दिन बाद सेकेंड फरवरी नैंटेन फॉट्टी एट को जो है कॉंसिट्वेंट कॉंसिट्वेंट असेम्बली में उन्हें और इस्पीश दी वह इस्पीश से अधा बढ़ी थी वह नहीं पढ़नी वैसे हमें चलिए लेकिन मतलब सिंधांजली क्या होता है सिंधांजली जब कोई इंसान की देथ हो जाती तो उसके आखरी मोमेंट में उसको हम कुछ वर्ट बोलते हैं उसको हम देते हैं उससे हम कहते हैं ठीक है चलिए कि मैंने सब कुछ बता दिया आपको हाँ फ्रेंड सेंड कॉम्रेट देखिए इस यह पहली लाइन पहली वर्ट से वह सबको all और इंडिया में सबको friends and comrades बोलके सम्मोजित करते हुए कह रहे हैं the light has gone out of our lives and there is darkness everywhere यह बहुत famous line है इसको याद रखीगा किस किस जो है speech की line है यह line कर लिजे the light has gone out of our lives and there is a darkness everywhere हमाई अब पूरी अब पूरी हर एक जगे क्या है अंधेरा चा गया ठीक है darkness darkness of negativity की बात हो रही है यहाँ पर the light has gone out of our life and there is a darkness everywhere I don't know what to tell you and how to say it पंडित जवालनु समझ भी पार है कि किस तरीके से वो बताएं अपने नेशन को अपने किस तरीके से बताएं अवर बी लवर लीडर हमारे प्यारे लीडर हमारे प्यारे लीडर बापू आइस वी कार्ड हिम जैसा कि उन्हें हम बापू कहते थे the father of nature मतलब राष्ट पिता हमारे father of nation is no more अब वो नहीं ही रहे perhaps I am wrong to say that साथ मैं यह कहने साथ मैं एक गलत ही कह रहा हूं nevertheless क्योंकि हम यह जानते हैं यह कि यह होने के बावजूद मतलब होता है यह event होने के बावजूद भी मतलब ही इस सो क्लेवर nevertheless also a kind ठीक है यह होने के बावजूद भी यह भी है nevertheless वहाँ पर आता है nevertheless we will never see him we will never see him again as we have seen him for these many years हलाकि यह event जो हो गया है परहाप्स आम रॉंक तुसे मैं साथ अब उन्हें मैं उन्हें नहीं देख पाऊंगा दुबारा कभी क्योंकि जैसा कि हम उससे हम उन्हें देखा करते थे we will never see him again हम उन्हें दुबारा तो नहीं देख पाएंगे कभी we have seen him for these many years जितने की years हम अभी तक उनको हम देखते आ रहे थे we will not run to him for advice अब हम उनके पास नहीं जा पाएंगे advice के लिए सला के लिए परामर्स के लिए and seek मैंने comfort मलब वह comfort हम उनके पास हमें मिलता था वह जो हमें comfortable comfortability मिलती थी उनके पास अब वह हमें नहीं मिल पाएगी फ्रॉम हिम कौन बापुजी और यह बहुत बहुत ही बुरी बात है बहुत ही बुरी घटना है ब्लो माने हावा होता है लेकिन यहाज का मलब घटना से है situation से है not to me only मेरे लिए नहीं यह केवल but to millions and millions in this country लाखो लाखो लोग जो इस पूरे राश्ट्र में पूरे इंडिया में उन सभी के लिए बहुत ही दुर घटना है and it is a little difficult and it is a little difficult to soften the blow यह थोड़ा सा मुस्कील है कि मैं इस situation को थोड़ा सा सॉफ्ट कर सकूं कि सॉफ्ट करने वी सिचुएशन ही नहीं है ठीक है सॉफ्टन दब लो बाय एनी अधर एडवाइस डैट आए और एनीवन कैन एल्स गिव यू कोई भी चाहे मैं हो चाहे कोई भी आपको कोई भी एडवाइस दे लेकिन यह जो सिचुएशन नहीं किया स इस टेम्पोर रहा है यह कोई लिखावाप पहले से नहीं रखा उनाने तो एक एक वरड़ों भूत ही समझधारी से बोल रहा है क्योंकि उन्हें पुर्ण पुरा नेशन सुन रहा है समय और पूरनेशन सुन रहा था तो उनके एक एक यह वर्ड से पुछ भी हो सकता था द and yet I was wrong लेकि मैं फिर भी गलत हूं क्यों गलत हूं for the light that shown in this country वो रोश्णी जो इस राष्ट को दिखाई गई है was no ordinary right वो कोई एक मामुली light या कोई मामुली रोश्णी नहीं थी कोई मामुली इंसान या कोई मामुली सिच्छा नहीं थी सब्सक्राइब है the light that has illumined this country for these many years will illumine this country for many more years जो light जो रोश्णी जो सिच्छा आभी तक इस देश को इस राष्ट को दर्शाती भी सिखाती भी आ रही थी वो आगे भी कई सालों तक दिखाती दर्शाती रहेगी समझ मियारा and a thousand years later और उसके हजारों साल बात भी that light will be seen in this country and the world will see it and it will be solace to innumerable hurts देखिए यहां कुछ वर्ट से सोलोस मैंने आपको बता रहे हैं सोले मैंने पाथ ड्राइंग अस फ्रॉंद एरर टेकिंग इस इंस इंसेंट कंट्री तो फिटम देखिए बहुत बहुत में वर्ट इसमें पहला इंटर्नल ट्रूथ एक ऐसी लाइट जो इंटर्नल तूथ थी मतलब सदेव सत्त रहने वाली रिमांडिंग उस फ्रॉंद राइट पार्ट एक ऐसी लाइट जो हमें याद दिलाती रहेगी कि हमारे लिए सत्त्त क्या या सहीराष्टा कौन सा है ड्रॉइंग अस फ्रॉं से अपनी मुशिबतों से निकालती रहेगी वह लाइट टेकिंग दिस एसेंट कंट्री तुद फिटम इस प्राचीन राष्ट को जो है फिटम फिटम मतलब हिंदी में क्या कहते हैं बुली गया अजादी इस प्राचीन राष्ट को अजादी की और जो लाइट ले गई वह ठ यह सब तब हो गया जब उनके पास और ही बहुत कुछ था करने को मतलब कि अभी भी पंडित जवाला नहरु जी के हिसाब से गांदी जी के पास अभी और भी और भी कई काम थे जो उन्हें करने थे ठीक है वी कुड नेवर थिंग डैट ही वास अननेसेसरी बहुत अच्छ लिए और डैट ही है डन ही स्टास और नाहीं यह कभी सोचा हमने कि उन्होंने अपना सारा काम कर लिया मतलब अच्छा इनका काम ये रहे गया इस मतलब भी बहुत सा उंको काम करना था हमारे बहुत इंपॉर्टेंट थे वह बट नाओ लेकिन अब पॉर्डीकलर सब्सक्राइब को सामना करने के लिए अब हमारे साथ नहीं खड़े हैं यह बहुत मुझकिल है सहन कर पाना इस बात को मान मान पाना बहुत मुझकिल है अब मैड मैन देखिए अभी यहां पर रही ना रही कि जो है बंडिश जवाला ने नातुराम गोड़्चे को क्या कहा था मैड मैन कहा था मैड मैन एक पागल व्यक्ति ने उनकी जिन्दिगी को खत्म कर दिया फॉर आई कैन ओनली कॉल हिम हूं मैं तो केवल उससे पागल कह सकता हूं जिसने यह किया और यह देर हैस बिन एनफ आफ पॉइस प्वाइजन इस कंट्री दूरिंग पास्ट यह संद मत हालां कि अभी इस राष्ट में एक पॉइसनेस अट्मॉस्फियर फैल रहा है मतलब की एक तरीकिस जाधिवाद धर्म वाद अभी भी डैवर्जन हुआ था पाकिस्तान अलग हुआ था तो बहुत ज़्याद जो है क्या कहता हूं मैं दंगा फसाद था बीच में राष्ट को ले करके और जह जाधिवाद को ले करके धर्म को ले करके मुस्लिम अभी भी हमाई साथ है तो अभी उतना था भाई चरह नहीं बन पाया था ठीक है समझ में आ रहा तो वहीं यहां पर कह रहा है कि इस्प्रेड इन दिस कंटी दूरिंग पास्ट यह से मत मन्त एंड इस पोईजन हैज है ए हमें इस पोईजन को फेस करना ही होगा ठीक है इस जहर को सहना ही होगा वी मस्ट रूट आउट इस पोईजन और हमें इससे बाहर निकलना और रूट आउट मतलब बाहर निकलना होगा एंड वी मस्ट फेस और देट इंकमपास अस पैरेश मतलब होता है ग्रेट डैंजर ड सब्सक्राइब करना पड़ेगा जो भी ग्रेट डैंजर आएंगे हमारे सामने हमें उसको एक साथ मिल करके उससे लड़ना होगा ठीक है और हमें उससे पागल पन या बुरी तरीके से नहीं करना है बट रैदर इन वे टाइट अवर टीचर टॉट उसको फेस करना है जिस तरीके से हमारे प्यारे सिछक ने हमें सिखाया है कौन मात्मा गांदीजी ने फिर इसी लाइन पर जो है अपने नेशन को कह रहा है कोई ला तो वो जो है नहीं चाहते कोई दंगा फुसाद हो जाएगी बहुत बड़ी घटना है यह ठीक है ना दा फर्स तिंग तो रिमेंबर नाओ इस डैट नन आफस डेयर डेयर मिस्बिहेव ही इस एंग्री तो को यहां पर एक वड़ा रहा ही ही यहां पर कौन है अब फिर सबको कोई सबको बोल रहें कि कोई भी गुसा हो रहा है अगर इस बात से कि हमारे बापोजी छोड़के हमें चले गए उनकी हत्या कर दे गई है तो वह कुछ भी नहीं करेगा ठीक है कोई भी दंगा फसाद नहीं करेगा वी हैड डू बिहेव लाइक स्ट्रॉंग डिटर् संकल्पी मनुष्य हैं इस वक्त कि हमें जो है अपने राष्ट को एक अच्छे अंदिशा मिले जाना है ठीक है डिटर्माइंड टू फेस और डिटर्माइंड किस और चीस के लिए सभी पैरिल्स के लिए मतलब कि सभी आने वाई डेंजर्स के लिए मुसीबतों के लिए हम इस अंकल्पी है डैट सराउंड जो हमारे आसपास आने वाले हैं डिटर्माइंड टू कैरी आउट दा मैंडेट मैंडेट मतलब होता है देखिए मैंडेट यहां पे पॉलिटिकल वर्ड आया है मैंडेट मतलब कि एक ऐसी पावर उस पावर से मिलने वाले इस इंस्ट्रक से मेंडेट वर्ड टीचर जुमेडेट टीचर थे उनके दोलब कि सत्त के रावृ चलना है और नौन वाइलेंस यह सब जो है जो मैंडेट टीचिंग दिगई है इस स्पूलों करना है और ग्रेट लीडर हैस गिविन जो जो उन्होंने दिया है इस बात को हमें से याद स्क्राइब करना कि उनको लोग किसी भी छोटे गिरहों बन करके कोई वाइलेंस क्रेट कर दें तो एसा कुई भी अट्री मत करना जिस्सें उनकी आत्मा को दुख पहुचे ठीक है ऐसा ऐसा लीडर वो वहाँ पर बोल रहे हैं अपने बड़ी बात है यह इसलिए हमें ऐसा कुछ नहीं करना होगा बट डाइट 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 सारी मुशिबतों को एक साथ करना है जो कि हमारे सामने है यह आने वाली है वी मस्ट होड टुगेदर हमें एक दूसरे का साथ देना है हाथ पकड़ना है और पेटी टबस यह चुड़ी जो पेटी टबस हैं इनके खिलाफ एंड डिफकल्टीस एंड कॉंफ्लिक्स मस्ट बेंड इंड़ फेस ओप ग्रेट डिजा इसके कंपैरेजन में चीज़ें हैं जातिवाद धर्मवाद यह सब चीज़ें इसको आप छोड़िए यह अब भी ज्यादा हमारे प्रॉलम क्या है जो अभी हमारे बापुष हमें छोड़ के चाड़ेगे तो हमें एक कंसॉर्डेशन भीहवियर में आना है ठीक है हमें उन all things of which we have thought too much a great disaster जो कि छोड़के में गये इसी को great disaster बोल के वो क्या कह रहे है कि इनों ने जो हमें सिखाया है हमें उस चीज़ को आगे देखना है और छोड़िटी प्रॉलम्स को फगेट करना है भूलना है और हमें एक साथ रहना इस वक्त बहुत ज़रूरी है यह in his death he has reminded us of the big things of life the big things of life the living truth and if we remember that then it will be well with India जो भी इन्होंने हमें सिखाया सच्चाई जिंदगी की पूरी सच्चाई यार भी the big things of life जीवन की बड़ी बड़ी बाते the living truth जो की एक जिंदा सच थे जो की महत्मा गांदी जो को बोल रहे लीविंग तुरूथ जिंदा चलने वारा इंसान जो सच चलने वारा इंसान और हम यह सचाई बाते याद रखेंगे तो यह हमारे देश हमारे राष्ट के लिए अच्छा होगा इट वास प्रोपोस्ट बाइस सम् फ्रेंड्स यह ऐसा कुछ लोगों द्वारा कहा गया है डैट महात्मा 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 जीज बॉडी मतलब कुछ लोग कुछ लोग इसा कह रहे हैं कुछ लोगों ऐसा कहा है लीडर जोब की कि मात्मा गांदी जी की बॉडी को सुट वी इंबार्म मतलब होता है कैमिकल प्रोसेस से जो है बॉडी को प्रिजर्वेशन में रखना मतलब बॉडी खराब ना होने पाया कुछ वक्त तो प्रिजर्व करके रखन कुछ लोगों द्वारा यह कहा जा रहा है कि हम उनकी बॉडी को इंबार्म प्रिजर्वेशन में करके रखेंगे ताकि मिलियंस वाफ प्रिपल लाखों लाखों लोग जो है उन्हें आखरी विजिट आखरी सद्धांजली दे सकें बट इट वास ही विस लेकिन यह उसनकी इच्छा थी यह उनकी इच्छा दिक्या रिपेटेर्ली एक्सपेश जो कि बार बार उन्हें हमें बताई थी डैट नो सुछ तिंग सूड है पन कि ऐसा कुछ भी उनके साथ ना किया जाए डैट डिस शूट नॉट बी डन और ऐसा नहीं होना चाहिए क्या नियुने चिए इस चीज़ के खिलाफ थे कि उनकी बाड़ी को किसी भी तरीके से प्रिजर्वेशन में रखा जाए मतलब महत्बा गांदी जी की लाश्ट विश्टी कि वह ऐसा कुछ भी नहीं चाहते थे ठीक है एंड सो वी डिसाइड डैट वी मस्ट फॉलो इस विश्ट इन दिस मैटर तो इसलिए हम लोगों ने यह सोचा है कि हम उनकी आखरी विश्ट को जो है फॉलो करेंगे उसको आगे पालंग करेंगे हाव वेर मच अधर माइट है विश्ट अधरवाई लेकिन बाकी लोगों ने बचाता लोग यहीं ख्वाइस थी कि उनकी बाड़ी को इंबाम किया ज तब उसको उतनी पुलिस इस्ट्रेंथ नहीं थी उनका हम लोगों के पास वक्त कि हम इतनी बड़ी मॉप को संभाल पाते और इंडिया से तो वह उसको भी कंट्रूल करना चाह रहे है इस तरीके से और यह देखेंगे जिस दिन उनकी हट्याइब फ्रैट था आगले दिन स्रेटें वहा कॉमन सी बात है तो विल बी टेक और नेक्स डे इन डेली सिटी कहां पे डेली सिटी में बाइड़ी साइड आप जमिना रिवर नालाइंग कर लिजे ऑन देले फोर नून अलगबार द याड यह विश्क्राइब नहीं होता एक एक ऐसा जो है मतलब फ्रेम जिसमें बॉड़ी को रखकर के उठाया जाता है ना चाया उठाया जाए चाया उसको कॉफिन में उपर रखकर के चाया लेके जाए देखिए आपको फोड़ो दिखा रहोंगा मुझे मिल गई होगी त अर्थी हिंदी में अर्थी बोलते है ठीक उसको चलिए बता दिया मैं आपको बियर हो कहां गया बुल गया हम कहां गये लाइन हां दा बियर विल टेकन और बिल्ला हाउस और यह जब अर्थी निकले कि तो प्रिस्क्राइब रूट को ही फॉलो करेगी मतलब जो रोड बता क्रिमेशन प्रोसेस होगा देक्रिमेशन विल टेक्स प्लेस देर एड अब फॉर पीम और किस समय को रखा गया है फॉर पीम साम को चार बजे का टाइम रखा गया है दा प्लेस अन्डर रूट विल बी अनौंस बैरेडियो ऑन द प्रेस और जो भी डिसाइड किया जाएग और शूट गैदर अलॉंग दिस रूट वह भी देखो यहां पर भी क्या कह रहे है बंडी जाल नहीं कि आपको सड़ा के किनारे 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 जो सबस्क्राइब अगर दो रास्ता है तो सब्सक्राइब आप खड़े हो सकते हैं बीज मत आयेगा वह पूरी इंटैरली तर तो अलॉंग साइड बट रैदर तो गो नहीं कहां कि हम भूली के लाइनी पीपोल इंदेली विश्टू पे दियर होमेश्टूट गैदर अलॉंग साइड इस रूट इस रूट आप इसकी बजाए क्या कर सकते हैं आप बिर्ला हाउस से जमना रिवर तक की रोड के दोनों तरफ जो है आप एक अलांग साइड जो है खड़े हो सकते हैं अपनी संधाजी देने के लिए ठीक है किसको किसके लिए कह रहा है वो डेली की लिए गल्यार वाक्त ठीक है प्लब उस वाक्त रह रहा है थे जो एंड आऊ-ड्रस्ट करता हो देट डेट विल व तरह के जंगा फसाद कुछ भी दरसाएगा नहीं किसी तरह का एंग्रिली मुवमेंट नहीं करेगा ठीक है यह बेस्ट वे एंड़ फिटिंग वे टुपे होमेश टू ग्रेट सोल यह सबसे बेस्ट तरीका है अब हमारे जो है बाबुजी को एक होमेश देने का ठीक है ऑल्स सब लोग प्रे करेंगे अपने बाबुजी के लिए दोस हुर लीव एल्सवेर जो और कहीं रहते हैं मतलब डेली के अलामा किसी और स्टेट में रहते हैं उनके लिए बोल रहे हैं कि आउट डेली और पार्ट आप इंडिया विल नो डाउट टेक सच पार्ट सच पार्ट हाला कि वो लोग तो नहीं आ सकते हैं डेली में तो वो और क्या कर सकते हैं उनके लिए बोल रहे हैं वह सब लोग अपने जगे पर रह करके फास्ट करेंगे और प्रेयर करेंगे ठीक है एंड और अप्वाइन्मेंट टाइम और जिस समय क्रिमेशन का अप्वाइन्मेंट दिया गया है चार बज़े का साम को और अफ्टर नून पीपल शूट गो तुड़ रिवर और तो अफर प्रेयर देर वह अपने अपने स्टेट में जा करके जमने रिवर तो अपने नेशन को जो है मोटिवेट कर रहे है कि हम सत्त की खड़े रहेंगे और कोई वाइलन्स नहीं करेंगे और इस के लिए हमारे राष्ट का जो इंसान था जो बापु जी थे वह अपनी जिनगी को जिये और उसी के लिए वो मर भी गए सत्त के लिए एपकर बैस्त पेयर डाइट वी केन औफर हीम एंड इस मेमोरी यह बैस्ट प्रेयर होगि जो उनके लिए हम उनकी याद में दे सकते हैं यह उनके लास्ट लेकिन उन्हें लास्ट में जैहिंदी बोला था आपको यह समझ में आओगा मैंने मैं कुछ पीडियाफ दे दूंगा वाट्सप पे जिसमें आपका प्रिंट मीडिया त्यार हो जाएगा और रेडियो त्यार हो जाएगा मैंने सोचा है उसको देने के लिए आपको ठीक है मैं भी उसी से परट रहा हूं तो अगर आपको चाहिए तो आप वाट्सप मुझे मै आप क्या करना है वीडियो जो है जरू शेयर कर दिए ताकि जो है सब लोग इस प्लेस को पार सके तीक इस वेरी इंपॉर्टेंट कीप वाचिंग इस चैनल कीप चुटिंग टाडा